असुरों को ऐसा क्यों लगता है कि दिवताओं के पतन में ही उनका उध्धान है क्यों उधोश अपने आचरन में नहीं देख पाते स्वामी असुर समाज इस प्रकार कभी भी स्तिर्था प्राप्त नहीं कर सकेगा हाँ पारकते हैं किसी का पतन किसी को उध्धान का अधार नहीं बन सकता उध्धान तो व्यक्तिगत होता आंत्रिक उध्धा जब किसी समाज में प्रत्य एक प्याव थी इस आंत्रिक उध्धान के लिए अग्रसारा तब इस समाज में परिवर्टन बास्त्रीक रूप से संभग है प्रतिशोद मैं हिंसा हिंसा जित्नी शती किसी दूसरे को पहुंचाती है भाणौती उसे कई अधिक शती स्वायम को पहुंचाती असुरम सदेव के वर यह दिखा कि उनके साथ अजयाए उडा किंटो किसी ने कभी यह नहीं सोचा पार्वती, कि जिससे वो अन्याय समझ रहे, यह वास्तविकता में वो अन्याय है भी या नहीं, और यदि अन्याय है, तो उसकी कारण क्या है? असरों ने कभी भी अपने अंदर मन में जहांक पर नहीं देखा कि क्या कभी उनसे भी कोई भूल हुई थी आत्म विश्देशन का कभी कोई प्रयास नहीं किया और उन्होंने सदय के वल यहीं समझा कित्र देवने और देवता उन्हें उनके साथ विश्वास खाद किया किन्त उन्हें अपने द्वाया किये गए विश्वास खाद पर कभी विचार नहीं किया उन्हें जब ने जो भी वरदान मांगा है उन्हें अवश्च प्राप्त हुआ किन्त बिढम बना देखू मैं तो गांशाओ कि पूर्सी देली